Welcome parents. पिछले वीडियो में हमने बात करी थी कि आप जब भी बच्चे को दवाई देने जा रहे हैं तो उससे पहले आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है, और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि दवाई देते समय आप बच्चे को दवाई पिला रहे हैं उस समय आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है, ऐसी कौन सी सावधानी है जिसको कि आपको ध्यान रखना है। तो देखिए दोस्तों, इसमें सबसे पहली चीज़ आती है डोज स्केड्यूल। आपको दवाई की कितनी मात्रा दिन में कितनी बार कितने दिन तक देनी है, दवाई की कितनी मात्रा दिन में कितनी बार और कितने दिन तक देनी है, ये तीनों चीज़ों का आप विशेष ध्यान रखें। और इसके अलावा कि वो दवाई हमें खाने से पहले देनी है या खाना खाने के बाद देनी है, फूड से उसका क्या रिलेशन है, फूड से पहले या आफ्टर द फूड देनी है। तो देखिए, बच्चों में ज़्यादातर दवाइयाँ जो रहती है वो आपको खाने से पहले देनी चाहिए, और उसका कारण ये रहता है क्योंकि आप जब दवाई देते हैं तो मोस्ट ऑफ द टाइम बच्चे दवाई को निकाल देते हैं, वॉमिट कर देते हैं, और उस समय खाना जो है वो भी उसके साथ में बाहर आ जाता है। तो इसके बारे में आप अपने डॉक्टर से उससे पूछ सकते हैं कि कितनी देर पहले देनी है या खाना खाने के कितनी देर बाद देनी है, तो उससे आप ज़रूर पूछ करके और फिर उस तरह से बच्चे को दवाई दीजिए। उसके अलावा दूसरी बात कि आपको जब आप बच्चे को दवाई देने जा रहे हैं तो याद रखिए कि दवाई को बहुत केयरफुली मेज़र करें। बच्चों में जो दवाइयाँ दी जाती हैं वो यूजुअली उनके वेट के हिसाब से दी जाती हैं और उन्हें टी स्पून फुल के हिसाब से दिया जाता है कि हाफ टी एस एफ देनी है, वन टी एस एफ देनी है। तो ए वन टी एस एफ जो है that is equal to five M L. तो यदि आपके बच्चे की डोज दी गई है कि आपको पाँच एम एल देनी है तो पाँच एम एल का मतलब प्लीज़ इट इज़ फाइव M L. कई बार, कितनी बार हम देखते हैं कि डोज की मात्रा जो है वो घर वाले ठीक नहीं देते हैं, पाँच एम एल लिखा हुआ है तो उसको पाँच एम एल की जगह ढाई एम एल ही दे देते हैं। तो देखिए ये गलत तरीका है। तो आप मीज़र केयरफुली द डोज, पाँच एम एल है, ढाई एम एल है। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पर जो चम्मच की बात की गई है तो उसमें ज़्यादातर दवाइयों के साथ उनकी चम्मच आती है, आप उस चम्मच का यूज करें, क्योंकि ये जो आपकी किचन वाली जो चम्मच है उसे नहीं यूज करें तो अच्छा रहेगा। तीसरी बात आपके साथ जो मैं शेयर करने जा रहा हूं, एक बड़ी चीज़ है कि बच्चे को दवाई दी गई है और बच्चा ठीक नहीं हुआ है, मतलब treatment फेल हो गया है। इसका बहुत बड़ा कारण क्या है? इसका बहुत बड़ा कारण ये है कि आप जो है डोजेस को भूल जाते हैं। डॉक्टर ने आपको बताया है कि आपको दिन में चार बार देनी है या तीन बार देनी है, आपने डोज बच्चे को एक बार ही दी है या दो बार दी, अगर तीन बार देनी थी आपने दो बार दी है। ऐसी स्थिति में दवाई की पूरी मात्रा बच्चे के शरीर में गई नहीं है और बच्चा उसे रेस्पॉन्ड नहीं करेगा।
तो please don't forget the doses कि यदि चार बार लिखा हुआ है तो चार बार ही ध्यान रखें उसको। ऐसी स्थिति में आप अपने मोबाइल में एक रिमाइंडर लगा सकते हैं या आपकी जो किचन है वहाँ पर आप एक रिमाइंडर चार्ट रख सकते हैं। बट हमारे को इस चीज़ के लिए स्टिक रहना पड़ेगा कि बच्चे को जितनी बार दवाई दी की बताई गई है, तीन बार चार बार, तो उसको उसी ही सीक्वेंस के अंदर अपने को देना है। ऐसे में कई बार आप अपने डॉक्टर से भी बात कर सकते हैं, यदि आपको भूलने का किसी हो सकता है पर्टिकुलर है कि कोई ऐसी दवाई जिसे कि दिन में 24 घंटे में यदि एक बार यूज किया जा सकता है उस पर्टिकुलर डिजीज़ में, तो you can ask to your doctor कि ऐसी कोई दवाइयाँ बता दीजिए, या आप किसी में बिजी रहते हैं, वर्किंग वुमन है, तो इस तरह से आप बात कर सकते हैं। एक बहुत बड़ा बड़ी मिस्टेक, आपके डॉक्टर ने बताया आपको कि दवाई को पाँच दिन तक देना है और आपने देखा कि बच्चा दो दिन में रेस्पॉन्ड कर गया है, बच्चा बिल्कुल ठीक हो गया है, आपने दवाइयों को साइड में रख दिया है। ऐसी स्थिति में बच्चे के दोबारा बीमार होने का खतरा बहुत बढ़ जाता है। इसको हम बोलते हैं treatment फेल्योर जो आपने कहा है, और इसका एक बहुत बड़ा नुकसान उस बच्चे को ही नहीं औरों को भी उठाना पड़ेगा, और वो है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के रूप में। आपने कोर्स को पूरा नहीं किया तो ये दोस्तों उस तरह से जैसे आपने किसी दुश्मन को आधा मार करके छोड़ दिया है, अब वो जो दुश्मन है वो फिर से उठेगा और पिछले से पहले से ज़्यादा खतरनाक रूप में आएगा, और जो वो वेपन आपने लिया था एंटीबायोटिक के रूप में, अब उससे वो नहीं मरेगा, उसके लिए उसने रेजिस्टेंस कर लिया है। अब आपको कोई नया हथियार लेना पड़ेगा, उससे बड़ा लेना पड़ेगा। तो ऐसे नए नए हथियार हमारे पास आते नहीं है। कोई भी एंटीबायोटिक जब बाजार में आती है तो वो सालों की रिसर्च के बाद आती है। तो प्लीज़ इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें, कभी भी treatment को ब्रेक नहीं करें। आपके डॉक्टर ने पाँच दिन का आपको बताया तो फाइव डेज पूरा treatment लेना है। कई कई ऐसी बीमारियां होती हैं जिसमें बच्चा रेस्पॉन्ड तो शुरू में ही कर जाता है, दो से तीन दिन में कर जाता है, लेकिन उनका कोर्स दस दस दिन का होता है। और ऐसी स्थिति में यदि आपने treatment को बीच में छोड़ दिया है तो ये बच्चे के लिए बहुत नुकसानदायक हो सकता है, पूरी कम्युनिटी के लिए नुकसानदायक है, क्योंकि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जो है वो हमारे लिए एक बहुत बड़ी समस्या बनकर के सामने है। तो आप प्लीज़ दवाई का पूरा कोर्स लें, जितने दिन का डॉक्टर ने बताया पूरा लें। नेक्स्ट थिंग, आप जब भी कोई दवाई ले रहे हैं तो उसके ऊपर यदि सस्पेंशन लिखा हुआ है, सस्पेंशन लिखा हुआ है तो उसे बच्चे को देने से पहले बहुत अच्छे से हिला लीजिए। इससे दवाई जो है वो जो नीचे जमा हुआ है, जो उसका सॉल्ट है, वो पूरा मिक्स हो जाएगा, देते समय उसकी सही मात्रा जाएगी।
उसके बाद में है कि यदि आप कभी देखते हैं कि दवाई के ऊपर कुछ लिखा हुआ है और आपके फार्मासिस्ट या डॉक्टर ने कुछ और बताया है, उन दोनों में कुछ डिफरेंस है, तो प्लीज़ देने से पहले इसे क्लियर कर लें। फार्मासिस्ट से, आपके डॉक्टर से बात करें कि आपने इस तरह से बताया था जबकि इसके ऊपर डायरेक्शन इस तरह से लिखा हुआ है। तो इसके लिए विशेष ध्यान रखें, दवाई देने से पहले उसके ऊपर जो लिखा हुआ है दवाई को कैसे देना है उसके ऊपर भी लिखा रहता है। अगर उन दोनों में डिफरेंस है तो आस्क टू your doctor. एक बड़ी चीज़ दोस्तों कि दवाई को किसके साथ मिक्स करके दें। बहुत से मदर्स कई बार जूस में डाल देती हैं, मिल्क के अंदर है, इट्स ओके, लेकिन वो उसकी मात्रा इतनी ज़्यादा मात्रा में मिला देती हैं कि बच्चा इतना तो पिएगा ही नहीं और वो जो रिमेनिंग पार्ट है दवाई का वो वेस्टेज हो गया। तो ये चीज़ ज़रूर आप फार्मासिस्ट से या फिर डॉक्टर से बात कर लीजिए कि इसको मिक्स कर सकते हैं। यूजुअली दवाइयों को आप ब्रेस्ट मिल्क जो होता है उसमें मिक्स करके दे सकते हैं, हालांकि उसका टेस्ट ज़रूर उसमें थोड़ा प्रेजेंट रहेगा और उस वजह से बच्चे ज़्यादातर वॉमिट कर देते हैं, स्पिट कर देते हैं। तो दोस्तों मेरा जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि बच्चे को किस तरह से दवाई दें। ये मेरा मेडिसिन से रिलेटेड लास्ट वीडियो होगा और उसमें मैं ये शेयर करूंगा कि बच्चे को दवाई देने का तरीका क्या है जिससे कि उसकी उल्टी करने की जो संभावना है या दवाई को निकालने की जो संभावना है वो कम से कम हो। तो मेरा नेक्स्ट वीडियो मेडिसिन से रिलेटेड लास्ट वीडियो इसी टॉपिक पे रहेगा, how to give medicine correctly to babies. Thank you.